नारायण जी की यहाँ पर दूसरी जो कविता दी गई है, वह उनके काव्य संग्रह कोई दूसरा नहीं से दी गई है। यह शीर्षक है, बात सीधी थी पर। बात सीधी थी पर एक बार भाषा के चक्कर में जरा टेढ़ी फंस गई। उसे पाने की कोशिश में भाषा को उल्टा पलटा, तोड़ा मरोड़ा, घुमाया फिराया कि बात या तो बने या फिर भाषा से बाहर आए। लेकिन इससे भाषा के साथ साथ बात और भी पेचीदा होती चली गई। कवि कह रहे हैं कि बात सीधी थी, लेकिन भाषा के चक्कर में जरा टेढ़ी फंस गई। भाषा के चक्कर में बात टेढ़ी होने का मतलब ये है कि हमने दिल की भावनाओं को व्यक्त करने के लिए जिन शब्दों का चयन किया, वह सही शब्द नहीं होने की वजह से जिस बात को हम सम्मुख रखना चाह रहे थे, कहना चाह रहे थे, वह सही तरीके से व्यक्त नहीं हो पाई। उसे पाने की कोशिश में भाषा को उल्टा पलटा तोड़ा मरोड़ा। अब उसको जो है सही जगह पर लाने के लिए सही व्याख्या हो जाए, सही शब्दों का चयन हो जाए, उसके लिए हमने फिर नए नए शब्दों का चयन किया। बात को तोड़ा मरोड़ा यानी घुमाया फिराया, उसको वह सही जगह पर आ जाए करके उनमें दूसरे शब्दों का प्रयोग किया कि बात बन जाए और या फिर भाषा से बाहर आ जाए। लेकिन इससे भाषा के साथ साथ बात और भी पेचीदा होती गई। सही शब्दों का चयन न होने के कारण उनमें और कठिनता आती गई। सारी मुश्किल को धैर्य से समझे बिना मैं पेंच को खोलने के बजाय उसे बेतरह कसता चला जा रहा था, क्योंकि इस करतब पर मुझे साफ सुनाई दे रही थी तमाशबीनों की शाबाशी और वाह वाह। आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था। जोर जबरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई और वह भाषा में बेकार घूमने लगी। हार कर मैंने उसे कील की तरह उसी जगह ठोक दिया। इन पंक्तियों में कवि कह रहे हैं कि अब जो है सारी मुश्किलें जब मैंने ध्यान से देखी तो धैर्य के से समझ, बिना समझे ही मैं पेंच की तरह खोलने के बजाय उसे बेतरह कसता चला गया। अर्थात यह है कि कोई भी पेंच होता है उसके लिए एक निश्चित खांचा भी होता है और उस खांचे में जब हम पेंच को कसते हैं तो वह आसानी से कसा भी जा सकता है और खोला भी जा सकता है। परंतु जो है यहाँ पर मैं उसको खोलने के बजाय बेतरतीब उसको जो है और कसता चला गया, क्योंकि इस करतब पर मुझे साफ सुनाई दे रही थी। अब जब मैं उल्टा काम कर रहा था तो जो तमाशबीन थे, जो तमाशा देख रहे थे, वो वाह वाह मुझको शाबाशी दे रहे थे।
यानी मेरी मूर्खता पर मुझको वो शाबाशी दे रहे थे। आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था। कभी कह रहे हैं कि मुझको जिस बात का डर था, जैसा मैं सोच रहा था वही हुआ कि कहीं बात गलत तो न हो जाए, और वही बात गलत हो गई। ज़ोर ज़बरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई। अब जब मैं उसको जो है ज़ोर ज़बरदस्ती करने लगा तो उसके जो निश्चित सांचे थे वो सारे समाप्त हो गए। उनमें जो घिर्रियाँ थी वो सब समाप्त हो गई पेंच की। और इसी प्रकार जब कविता में सही शब्दों का चयन नहीं हुआ तो उसकी भी जो है अर्थहीन हो गई और वह भाषा बेकार घूमने लगी। हार कर मैंने उसे कील की तरह उसी जगह ठोक दिया। फिर मैंने जो है जैसे कील को ठोक देते हैं, अब पेंच को कील की तरह ठोक देने से फिर उसमें जो है पेंच की तरह कसाव तो नहीं रहेगा। उसी प्रकार सही शब्दों का चयन न होने के कारण मैंने उस कविता को उसी तरह से जो शब्द थे उसी तरह उनको व्यक्त कर दिया। ऊपर से ठीक ठाक, पर अंदर से न तो उसमें कसाव था न ताकत। बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी, मुझे पसीना पोंछते देखकर पूछा, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा? यहाँ पर कवि कह रहे हैं कि ऊपर से ठीक ठाक, यानी बाहरी दिखावे में सब कुछ ठीक ठाक था, लेकिन अंदर से उसमें कसाव, न कोई कसाव था न कोई ताकत। जैसे आप देखते हैं कि जब पेंच को कसा जाता है तो उसके जो घिर्रियाँ होती हैं वो कस कस करके जो है दरवाजे को पकड़ी रहती हैं। उसी प्रकार भाषा में अगर सही शब्दों का चयन होगा तो उसके अर्थ में सरलता होगी और वह जो है एक निश्चित बात को कहने के लिए उसमें एक कसाव होगा, एक रस होगा। अब यहाँ पर क्या हुआ, जब कील की तरह हमने उसको ठोक दिया तो वो उसमें कोई ताकत न रही। उसी प्रकार हमने कविता में अगर हमने सही शब्दों का चयन नहीं किया तो वह अर्थहीन हो गई, तो उसमें कोई रस, कोई आनंद की अनुभूति नहीं होती है। और तो वो बात जो है एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी। एक शरारती बच्चा जिस तरह से खेलता है उसी तरह से वो बात भी मुझसे खेल रही थी। मुझे पसीना पोंछते देखकर पूछा, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा? तो भाई जब मैं उसमें आ, आ, उस बात को कहने में अलग-अलग प्रकार के शब्दों का प्रयोग कर रहा था और ताकि वह सुंदर हो, सरल हो जाए, सहज हो जाए, इतना करने करने में जो है मेरे पसीने छूट रहे थे उस शरारती बच्चे की तरह। तो उस बच्चे ने मुझसे कहा कि क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा? अर्थात आपने सही शब्दों का चयन करना नहीं सीखा। इसलिए किसी भी बात को, कोई भी भावना को कविता में व्यक्त करने से पहले सही शब्दों का चयन करना चाहिए, ताकि जो है वह बात हम जिसको बतला रहे हैं, जिस किसी को भी कह रहे हैं, उसकी सम, समझ में सरलता से आ जाए और कविता के पूर्ण आनंद को वह प्राप्त कर सके।